हाँ पिता, इन भाई बहनों पर दया करें, आप इनकी सुधि लेकर इनके जीवन में कार्य करें और इनके लिए मेज को तैयार करें प्रभु जी।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज सुबह की प्रार्थना में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि हो सकता है आपके जीवन में कुछ ऐसे लोग हों जो आपको सताते हों, जो आपको परेशान करते हों, या फिर आपके कुछ विरोधी लोग हों जो बार बार आपके जीवन में, आपके रास्ते में रुकावटें लेकर के आते हैं, बाधाएं लेकर के आते हैं, समस्याओं को पैदा कर देते हैं। हो सकता है आपके विरोधी लोग हों, या फिर दूसरे शब्दों में यदि कहूँ कि हो सकता है आपके जीवन में कुछ आपके दुश्मन बन गए हों। तो मैं आपसे कहूँगा आज सुबह में परमेश्वर का वचन आपसे बातचीत करता है। भजन संहिता 23 और उसका 5 पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
तू मेरे सताने वालों के सामने मेरे लिए मेज बिछाता है, तूने मेरे सिर पर तेल मला है, मेरा कटोरा उमड़ रहा है। आमीन।
दोस्तों, यहाँ पर परमेश्वर का वचन कहता है, भजनकार दाऊद कुछ इस प्रकार से कहते हैं कि तूने मेरे सताने वालों के सामने, यानी कि भजनकार दाऊद के जीवन में भी कुछ ऐसे लोग थे जो उन्हें सताया करते थे, जो उन्हें परेशान किया करते थे, जो उनके जीवन में एक विरोधी के समान थे, जो उनके जीवन में रुकावटें पैदा करते थे। सपोज हम साउल के ही बारे में देखते हैं कि साउल दाऊद का विरोधी था, उसको सताने वाला था, लेकिन परमेश्वर का वचन कह रहा है, दाऊद कह रहे हैं कि तू मेरे सताने वाले लोगों के सामने मेरे लिए मेज बिछाता है। कैसी मेज बिछाता है? ऐसी मेज नहीं। कैसी मेज? खाली मेज नहीं, या फिर ऑफिस वाली मेज नहीं, खाने की मेज, भोजन पदार्थों की एक बड़ी मेज बिछाता है। ऐसी मेज जिस पर अनेक प्रकार के भोजन पदार्थ रखे हों, एक ऐसी मेज जिस पर मानो राजा का भोजन रखा गया हो। ऐसी मेज नहीं जहां पर आप केवल फास्ट फूड खा रहे हैं, एक कॉर्नर पे है, नहीं, ऐसी मेज नहीं, एक ऐसी मेज, एक बड़ा भोज तैयार करके प्रभु रखता है जिसको पूरी दुनिया देखती है। ऐसी मेज प्रभु ने दाऊद के लिए तैयार करके रखी उसके दुश्मनों के सामने, उसके सताने वालों के सामने। सपोज हम सोचते हैं कि साउल के ही सामने परमेश्वर ने उसके लिए मेज बिछा कर रखी कि उसका अभिषेक कर दिया राजा होने के लिए, उसे राजा होने के लिए नियुक्त भी कर दिया। दोस्तों, इसी प्रकार से आज सुबह में मैं आपसे कहूंगा कि हो सकता है आपके जीवन में भी कुछ ऐसे लोग हों जो आपको सताते हों, जो आपको परेशान करते हों, जो आपके विरोधी हों, जो आपके विरोध में बार बार खड़े हो जाते हों। तो मैं आपसे कहूंगा कि परमेश्वर का वचन आज आपके लिए कहता है कि परमेश्वर उन्हीं लोगों के सामने, उन विरोधियों के सामने आपके लिए मेज को बिछाएगा, आपको उन्हीं के सामने ऊपर उठाएगा, आपको उन्हीं के सामने शिरोमणि ठहराएगा। वही लोग देखेंगे कि परमेश्वर ने किस प्रकार से आपको आशीषित किया है, किस प्रकार से प्रभु आपके संग में है, किस प्रकार से प्रभु आपको ऊंचाइयों में लेकर के जा रहा है। क्योंकि हमारा परमेश्वर हमारे लिए हमारे विरोधियों के सामने, हमारे सताने वालों के सामने मेज बिछाता है। जैसे हम लोग देखते हैं मत्ती रचित सुसमाचार उसके 9 अध्याय में एक बार कुछ लोग एक लकवे के मरीज को यीशु मसीह के पास लेकर के आए और जब यीशु मसीह ने उस व्यक्ति को देखा तो यीशु मसीह ने कहा, हे पुत्र, तेरे पाप क्षमा हुए। जब शास्त्री लोग भी वहां पर खड़े थे और शास्त्रियों ने क्या सोचा कि ये कौन है जो मनुष्यों के पापों को क्षमा करता है, मनुष्यों को पाप को क्षमा करने का अधिकार केवल परमेश्वर को है, ये कौन है जो ऐसा कर रहा है, इसने कैसे ये शब्द बोल दिए। उनके ये एक तरीके से देखा जाए तो वे लोग यीशु मसीह के विरोध में खड़े होने लगे कि यीशु ने ये शब्द कैसे बोल दिए कि तेरे पाप क्षमा हुए, क्या ये अपने आप को परमेश्वर बता रहा है? तब प्रभु यीशु मसीह ने, बाइबल कहती है कि प्रभु यीशु मसीह ने उनके विचारों को जानकर कहा कि क्या सही है, क्या ये कहना कि तेरे पाप क्षमा हुए या फिर ये कहना कि उठ और चल फिर, अपनी खाट उठा और चल फिर। और आप जानते हैं उस व्यक्ति ने अपनी खाट उठाई और वो चलने फिरने लगा। और इस बात को देखकर शास्त्री अचंभित हुए कि आज से पहले कभी हमने ऐसा कार्य नहीं देखा, और वहां से चले गए। क्या हुआ यहाँ पर कि परमेश्वर ने प्रभु यीशु मसीह के लिए उनके विरोधियों के सामने, उनके सताने वालों के सामने एक बहुत बड़ी मेज बिछा दी, एक अद्भुत आश्चर्य कर्म कर दिया, जिसको देखकर उनकी आंखें फटी की फटी रह गई, जिसको देखकर उन्होंने सोचा कि आज तक हमने ऐसा काम नहीं देखा, जिसे देखकर वे उल्टे पैर वहां से वापस चले गए। क्या हुआ? परमेश्वर ने अपने बेटे के लिए, अपने लोगों के लिए, अपने दुश्मनों, उनके दुश्मनों के सामने, उनके सताने वालों के सामने, उनके विरोधियों के सामने एक बहुत बड़ी मेज को बिछा दिया। दूसरे शब्दों में कि परमेश्वर ने यीशु मसीह को और ऊंचा उठा दिया ताकि वे लोग समझें कि यीशु परमेश्वर की ही ओर से है, ताकि वे लोग यीशु को तुच्छ न समझे। परमेश्वर ने यीशु के लिए एक बड़ी मेज को बिछाया। इसी प्रकार से दोस्तों, आज सुबह में मैं आपसे कहूंगा कि प्रभु यीशु मसीह आपके लिए मेज को बिछाएंगे, आपके सताने वालों के सामने, आपके विरोधियों के सामने, उनके सामने प्रभु आपके लिए मेज को बिछाएंगे, उन्हीं के सामने प्रभु आपको ऊंचाइयों पर लेकर के जाएंगे। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
आप सबको जय मसीह की। मैं मानस रंजन जेना उड़ीसा से बोल रहा हूँ और मेरे गवाही ये है कि एक महीने से मेरे एक प्रॉपर्टी का डील होने वाला था जो नहीं हो रहा था, बहुत बाधाएं आ रही थी और कुछ दिन बाद वो डील कैंसिल भी हो गई थी। तो इसीलिए मैं ब्रदर पीके और सिस्टर Amrita masih को WhatsApp में मैसेज किया था कि मेरे प्रॉपर्टी का डील अच्छी तरह से हो जाए, सक्सेस हो जाए। और ब्रदर पीके ने मेरे लिए प्रार्थना की थी। और जो कि एक आश्चर्य बात ये है कि जो प्रॉपर्टी का डील मैं करने वाला था वो ना होकर जो और एक दूसरा प्रॉपर्टी का डील जो पेंडिंग था, जो कि मैं सोच भी नहीं सकता था कि वो होने वाला है और कभी होगा, वही डील एक सुबह से लेकर दोपहर के 2 बजे तक कंप्लीट होके वो डील भी रजिस्ट्री हो गया, जो कि मैं बहुत आश्चर्य हो गया प्रभु का महिमा को देखकर। और इसी बात को लेकर मैं प्रभु की महिमा करता हूँ। ब्रदर्स पीके और Amrita masih को मैं बहुत धन्यवाद देता हूँ।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं आज के इस भोर के प्रकाश के लिए, और मैं आशा करती हूँ कि आप सब ने इस सुबह में परमेश्वर के वचन के द्वारा आशीष पाई है। सो आइए हम सब मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद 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 करते हैं हमारे जीवित और सामर्थ्य प्रभु यीशु मसीह, हम सब के उद्धारक प्रभु यीशु, हम आपका धन्यवाद करते हैं। प्रभु हम आपकी महिमा, बड़ाई और प्रशंसा करते हैं, धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर, पुत्र परमेश्वर, पवित्र आत्मा परमेश्वर। हालेलुया। प्रभु तेरी महिमा, बड़ाई और प्रशंसा हो। हृदय की गहराइयों से पिता हम तुझे धन्यवाद देते हैं। हाँ प्रभु, तेरी जय जयकार करते प्रभु, तेरे नाम को ऊंचा करते, क्योंकि तेरा नाम सब नामों में ऊंचा है पिता। आज हर एक जन प्रभु अपने जीवन से तुझे धन्यवाद दे रहा है। आप धन्यवाद देना शुरू करें इस नई सुबह के लिए, अपने प्राणों के लिए, रात के उस विश्राम के लिए, रात की सुरक्षा के लिए। हर एक जन अपने जीवन से प्रभु को धन्यवाद दे। अपने मुंह को खोलकर, अपने हाथों को उठाकर प्रभु की ओर आप धन्यवाद करें। हालेलुया। धन्यवाद परमेश्वर, आज हम जीवितों की पृथ्वी पर जीवित हैं पिता, ये तेरी बड़ी दया है परमेश्वर कि हम सब प्रभु जीवित रहकर तेरी महिमा करें। और प्रभु इस सुबह में परमेश्वर ये संगति आपके साथ में कर रहे हैं पिता। हमारी आंखों ने इस चमकती हुई सुबह को देखा प्रभु। आज के दिन के लिए प्रभु आपने हम सब के लिए योजनाएं तैयार करके रखी हैं और उन योजनाओं को पूरी करने के लिए प्रभु तूने ये दया से प्रभु हमें आज का दिन दिखाया है। परमेश्वर मैं चाहती हूँ परमेश्वर कि इस पूरे दिन में प्रभु यीशु मसीह आपकी इच्छा, आपकी योजना परमेश्वर हम सब के जीवनों में पूरी हो। हाँ प्रभु यीशु, जितने छोटे बच्चों से लेके बड़े बुजुर्ग हमारे मध्य उपस्थित है प्रभु, हर एक के जीवन में प्रभु यीशु जब वो आपके पीछे चलते हैं, अपने जीवन में आपको अपने जीवन में पहला स्थान देते हैं, अपने उद्धारकर्ता के रूप में उन्होंने ग्रहण किया है पिता, हम चाहते हैं कि उनकी लाइफ में प्रभु जी आपकी योजना, आपकी इच्छा परमेश्वर, हाँ प्रभु सिर्फ और सिर्फ आपकी इच्छा पूरी हो पिता, क्योंकि हम हमारी इच्छा के अनुसार परमेश्वर गलत रास्ते में, पाप में और नाना प्रकार की परीक्षाओं में पड़ते हैं, परंतु पिता तू हमारा भूत, भविष्य और वर्तमान को जानने वाला परमेश्वर है। क्योंकि प्रभु तू जानता है कि जो कल्पनाएं मैं तुम्हारे विषय में करता हूँ वह उन्हें मैं जानता हूँ, वह हानि की नहीं परंतु लाभ की है। हालेलुया, धन्यवाद प्रभु, तू हमारा लाभ और हमारी हानि दोनों जानता है परमेश्वर। इसलिए प्रभु हम चाहते हैं कि तेरे लोगों के जीवन में, हम सब के जीवन में पिता आपकी इच्छा पूरी हो। हालेलुया प्रभु, धन्यवाद करते प्रभु इस नई सुबह में परमेश्वर अपनी ज्ञान, बुद्धि और समझ से प्रभु जी अपने बेटे बेटियों को भरें प्रभु, अपनी शांति को इनके जीवन में दे, अपने आनंद को इनके जीवन में दे। हाँ प्रभु, इनके जीवन में अपनी बरकत को दे प्रभु जी, अपनी आशीषों को दे परमेश्वर। और हम चाहते हैं प्रभु यीशु कि आज पूरे दिन भर में जहां कहीं भी तेरे बेटे बेटियां घरों से बाहर निकलते या फिर घरों में रहते हैं प्रभु, उनके लिए आपकी सुरक्षा, आपके स्वर्गदूतों का बाड़ा, आपके लहू का बाड़ा मांगते हैं पिता कि सुरक्षित जाने में, सुरक्षित आने में आप उनकी मदद करें। हम चाहते हैं प्रभु आप पिता परमेश्वर इनके कामों को आज के दिन में सफल करें। जो भी प्लान, जो भी योजनाएं आज के दिन में इन्होंने बनाई है वो यीशु मसीह तेरे पवित्र नाम के द्वारा पूरी हो। जो काम पिता परमेश्वर कल के दिन में अधूरे रहे हो पिता, परंतु आज के दिन में उन्हें पूरा होने में और हर एक रुकावटें, बाधाओं को दूर होने में आप सहायता करें प्रभु जी। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु, बहुत से भाई बहन हैं प्रभु आज जॉब के लिए ट्राई कर रहे हैं, बहुत से हैं कि जो आज इंटरव्यू देने जा रहे हैं, बहुत से हैं प्रभु स्कूल कॉलेजेस जा रहे हैं प्रभु यीशु पिता आप उनकी सहायता करें, मदद करें, आप उन्हें अपनी ज्ञान बुद्धि समझ भर के प्रभु यीशु मसीह आप उन्हें हर बात में अव्वल करें। प्रार्थना है प्रभु वचन के लिए प्रभु, जो आत्मिक भोजन आज की सुबह में पिता आपने हम सबको दिया है, हाँ प्रभु यीशु उसे सुनकर, उसे खाकर हम तृप्त हुए पिता कि सच में मेरे परमेश्वर तू हमारे सताने वालों के सामने, हाँ परमेश्वर जो पिता तेरे लोगों को नीचा दिखाते प्रभु, तेरे लोगों का अपमान करते प्रभु, उनके लिए प्रभु, उनके सामने प्रभु तू बड़ी मेज को बिछाता है परमेश्वर पिता। हाँ मेरे खुदावंद, मैं प्रार्थना करती हूँ आज प्रभु तेरे लोग जो सताए जाते प्रभु, तेरे लोग तेरे नाम के द्वारा प्रभु यीशु मसीह उनकी निंदा की जाती है और प्रभु नाना प्रकार की परीक्षाएं, नाना प्रकार की प्रॉब्लम्स उनके लाइफ में आती है प्रभु, उनके सताने वाले उनके विरोध में खड़े होते हैं। ऐसे समय में परमेश्वर आप उनके लिए मेज बिछाएं, आप उनके सामने इनके मस्तक को ऊंचा करें, आप उनके सामने इनके लिए एक बड़े भोज को तैयार करें, आप उनके सामने इन्हें सम्मानित पदों पर नियुक्त करें, आप उनके सामने इन्हें प्रतिष्ठित, सिद्ध और परमेश्वर सफल व्यक्ति बनाए परमेश्वर। हाँ प्रभु, इस समय तो प्रभु उन्होंने प्रभु उन कम आका है प्रभु, उन्हें सताया है, परंतु पिता आपका वचन कहता है कि जब लोग तुम्हें सताएं तो तुम इसे आनंद की बात समझना। हाँ क्योंकि प्रभु तू एक बड़ी मेज, एक सम्मानित पद परमेश्वर, हाँ प्रभु सफलता, हाँ प्रभु उन्नति परमेश्वर वहां पर इनके लिए बिछाएगा मेरे खुदावंद। धन्यवाद पिता, सच में मेरे खुदावंद आज परमेश्वर पिता इस वचन के अनुसार इनके जीवन में तेरा प्रभु अभिषेक पिता उमड़े मेरे खुदावंद, तेरी उपस्थिति में परमेश्वर ये भरते जाएं प्रभु जी, और इनका कटोरा उमड़ने पाए परमेश्वर पिता। हाँ प्रभु, इस प्रकार प्रभु तेरी उपस्थिति में बढ़ते जाए, तुझ में, वचन में, संगति में, प्रार्थना में पिता, कि परमेश्वर जब लोग इनके करीब आए तो पिता लोग भी प्रभु आशीषित होने पाए। खुदावंद मैं धन्यवाद करती हूँ पिता, आज के दिन में प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ पिता, जितने लोग आज चिंता में है प्रभु, संकटों में है प्रभु, विपत्तियों में है प्रभु जी, बहुत सी मुश्किल उनके सामने है प्रभु यीशु मसीह, बहुत से वर्कलोड उनके पास है प्रभु जी, हर जीवन के हर एक क्षेत्र में प्रभु कहीं ना कहीं प्रभु उनके जीवन में समस्याएं हैं प्रभु, आज उन सारी समस्याओं को पिता आपके बेटे बेटियों की समस्याओं को आपके आगे रखती हूँ। हाँ पिता, इन भाई बहनों पर दया करें, आप इनकी सुधि लेकर इनके जीवन में कार्य करें और इनके लिए मेज को तैयार करें प्रभु जी। हालेलुया, धन्यवाद। हर एक छोटे बच्चे से लेकर बड़े बुजुर्ग प्रभु यीशु के नाम से ब्लेस करते हैं। जितने बच्चे प्रभु जी पढ़ने में पिता और जीवन के जिस भी क्षेत्र में कमजोर है यीशु मसीह, उनकी कमजोरी को पिता परमेश्वर आप इस्तेमाल करें परमेश्वर पिता, उन्हें एक्टिव करने के लिए पिता परमेश्वर, कुछ बेहतर कुछ उत्तम उनके जीवन में करने के लिए प्रभु आप इस्तेमाल करें पिता परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ जिस भी कार्य क्षेत्र में प्रभु ये वीक है प्रभु, वहीं आप इन्हें स्ट्रांग करें, आप इन्हें सामर्थ्य दें परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ जिन्होंने आपके राज्य में बोया है परमेश्वर, 100 गुना फलवंत करें, आप उन्हें आशीषित करें, उनके घर परिवार में तेरी बरकत हो, उनकी कमाई में तेरी बरकत हो, जो भी उन्होंने हर्ष आनंद के साथ खुशी के साथ में बोया है उसका 100% प्रभु आप उन्हें रिटर्न करें परमेश्वर पिता। धन्यवाद करते परमेश्वर। मैं दुआ करती हूँ जितने लोग रोगी हैं, अस्वस्थ हैं पिता, आज की सुबह में परमेश्वर पिता अपने आप को अस्वस्थ महसूस कर रहे, रात भर प्रभु यीशु मसीह वो बीमारी में, दर्द में, तकलीफ में रहे, मैं दुआ करती हूँ ये सुबह परमेश्वर, हाँ जब वो तेरे सम्मुख उपस्थित है प्रभु यीशु के नाम से परमेश्वर उनके शरीर से उन बीमारियों को दूर करते हैं, उन बीमारियों को हम नष्ट होने की आज्ञा देते हैं। यीशु तूने कहा कि मैं तुम्हारे रोगों को दूर करूंगा, मैं तुम्हें चंगा करूंगा, क्योंकि तेरा वचन कहता वही तो तुम्हारे अधर्मों को क्षमा करता और तुम्हारे सारे रोगों को चंगा करता। इस वचन के आधार पर इसे अनाउंस करते हुए प्रभु इनके रोग तू नष्ट कर पिता। और धन्यवाद, छोटे बच्चे इस समय प्रभु स्वस्थ हो यीशु मसीह के नाम से, नौजवान स्वस्थ हो जाए यीशु मसीह के नाम से, बुजुर्ग स्वस्थ हो यीशु मसीह के नाम से। धन्यवाद पिता, सर से लेकर पैरों तक पिता आप इन्हें चंगा करें, अंदरूनी बाहरी हर एक चंगा करें, हड्डियों को, मांसपेशियों को आप चंगा करें। यदि कोई भी समस्या प्रभु इन्हें चलने फिरने, उठने बैठने, देखने में, सुनने में, बोलने में है, यीशु के नाम से वो समस्या दूर हो जाए इसी समय परमेश्वर चंगे हो जाए। धन्यवाद पिता, आपने छुआ और चंगा किया। लॉर्ड आपकी चंगाई के लिए, उस छुटकारे के लिए धन्यवाद पिता। धन्यवाद, आपने हम सबकी विनती को सुना पिता। धन्यवाद। आज जितनी प्रार्थना विनतियां आई हैं प्रभु उनकी सुधि लेकर उनका उत्तर हाँ आमीन में दीजिए प्रभु, और उनके जीवन में अद्भुत रीति से आप कार्य करें ताकि वो आपकी महिमा बारंबार करें पिता। धन्यवाद, आप बहुत जल्द आने वाले हैं पिता, हम सबको तैयार कीजिए यूं ही संगति में, वचन में बढ़ाकर प्रभु, क्योंकि पिता तू चाहता है कि तेरे लोग तैयारी में लगे रहें, क्योंकि हमें पता नहीं होगा कि तू कब आ जाएगा। हाँ परमेश्वर, हम तेरी तैयारी में लगे रहें। धन्यवाद, तेरे नाम से इन्हें आशीष देते हैं, यीशु के नाम से इस विनती प्रार्थना को मांगते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।